है हेलो दोस्तों आप सभी को मेरा परनाम है और चोटो को जीव और यासिवाद दोस्तों स्वागत थे आप लोगों के मेरे आज के नई व्लॉग में बुलोग तो यह बिल्फुलिंग है यह वीडियो और भी कुछ खास बात कहिंद आप से कि आप लोगों ने बोला था मुझे कि मतब किसी का कमेंट आये था मुझे कि अपने वीडियो के बारी में बताओ कि आप क्या से अपलोड करते हो कितना शनल यह नप लगता है यह यह जानcessors हम आप लोग जाना तब चाहते हो क्योंकि आप अच्छा लगता है इसलिए आप किसी के बारे कुछ जाना चाहते हो जब आगया नेसे देखा है संजा जाना है तब मैं आप लोगों को बता परlim कि वह बताना चाहें थो अब को लेकिन बात बात ही हुई आज की शुबह उठी मैं लेती उठी मैं साथ बजे तक उठी काजू नास्ता नुच्ट करके चली गी थी काजू ने रात की सब्जी थी साहट नहीं सब्जू सुबह बनाई और आठा रात कता तो उसमें अपने लिए रोटी बनाई तो चलीगी थी फिर मैं माई-के चली जाकी कुछ क्का onesie rice काम है विसलों में जल्दी बर्तं माज हमने नास्ता किया ब слыш अब्लत पॉच्छा माज़ा रभने नाहाने गयी डालने का का अब्लत ठाइम नीर बनाया और विड़ियोफमे देश्लरी नहारे गौड़ दिलक लो बाहएं इतने में टाइम साडी 11 होगे तो मुझे काम भी था तो मुझे में वारू कि दोए वाले में यादा आपको एक सूट दीया था पहले भूत वखले शिल्वाने के लिए तो उन्होंने वह सूट ना अभी तक भी निची किया उसके ना जो पल ले थे नीचे के वह बहुत जाद चौड़े हो रखे तो मैंने कम करवाने के लिए दिये थे तो उन्हों अभी तब को काम नी किया तो फिर वहां पर थोड़े मेरी बहस के साथ कि मतलब मैं आज साथ वे बार गएगा तो फिर पहले मैंने बोला नहीं पर जब ज्यादा हो जाए तब बोलना पड़ता है बिना को लेगी काम नहीं होता तो फिर मैं वहां से फिर घर कुछ मतलब क्राम भी था तो वह भी करके माई के चली माई के गई तो माई के मैं एक बज़े तक पहुंचे होंगी टाइम लगी है फिर बावियों ने चाइच्वी बनाई ऐसी थोड़ा खाना खाया दो बजे हमने खा तो आ गए तो फिर जो दुकान वाली थी उनसे वो मेरी दोस्त है पुरानी मुझसे बड़ी है एज में लेकिन दोस्त दीवी बोलती हूं तो फिर उनसे बातचीत काफी टाइम बात मिली तो बातचीत होने लगी तो फिर बातो बातों में मैंने कुछ समान भी ले लिया और कि कलार्फुल चूडिया भी पहन दी पहने मेरे ग्रीनी थी फिर मैंने यह कलार्फुल चूडिया पहने और इनको पहनने का भी कोई रीजन है वह रीजन आपको दो तीन दिन में पता चाह जाएगा तो जब हम वहां से निकले ना तो विश्वास में हुआ कि टाइम लेश्वाला भाई आ रहा था तो वह निलकंट गया हो था तो वह निलकंट जलजुल चड़ाने गया तो फिर महां से आया तो परसाद ले पर्षाद लेकी जएगी इसे में रूग इंप परसाद रखने लगई इथे इतने में टाइम पहुने छें हो गया मैं निकल जाती ह तेलर लडनी के पास उसके पास गया हम तो तॉ ताइम हमें काफी ताइम लग गया तो अपनी बाते बत आ रहे था आसे अपनी गफ शक तो टाइम लग दया हमीं कितना कर दाएं कि वहांगी हैं वहां से खाना खुना बनाया और तोड चिल में थे टा है मारा दस बनागी यह भी टाइम हो रहा है पॉने मैं दिल से सौरी बोलती हूँ कि जो आपने बोला था वो मैं आज करनी पाई लेकिन मैं कल के व्लॉग मैं पक्का बना दूँगी उसके लिए मैं सच मैं मुझे बहुत बेकार लग रहा है कि मैं आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि मैं अभी करती हूँ मैंने जो बात बोली है मैं पक्का करती हूँ तो मैं पक्का आप लोगों के लिए वो व्लॉग बनाऊंगी क्या पता हो आपके लिए हेल्प फूलो है ना तो मैं जरूर आप लोगों के लिए बनाऊंगी और और वे आपके कुश्चन होंगी तो मैं जरूर बताऊंगी जो भ लोग मेरे साथ जुडे हैं मुझे रोज डेखते हो सुनते हो तो अपनी बाती भी मेरे सामने रगते हो जो आको अच्छा लगता है बुरा लगता है वह सारी चीजे तो फिर मैं भी आपकी कमेंट के द्वारा आपकी बातों को पढ़ती हूं देखती हूं समझती हूं तब मेरा मन करता है कि हां मैं आपका जवाब दूँँ जवाब बोलते हूं तो फिर उसी के करके मैं आज के लिए बहुत बहुत शौरी बोलती हूं लेकिन कल आपका पका आएगा वह वाला वीडि होंगे तो अंधेरा हो रहागा बहुत जागा मुझे अच्छा नहीं लग रहा दी नाइट में सब सो भी रखे और मैं सोर मचा रही मतब सासो मा सो रहा है काजू तो फौन में हलकी आवाज आ रही होगी ना बात करें जेड़ी से कंप्पुटर भी तो मैं मिलोंगे आपको कर कि उस्वाले व्लॉग के साथ आज के लिए दिल से सौरी आज मैं आपको कमेंट करने के लिए लाइक करने के बिल्कुल नहीं बोलूंगी कि आज मैंने आपके मन का काम नहीं किया तो उसके लिए शौरी बस अपना ख्यार रखें टाटा बाइबाई लव्यों गुड़ ना झाल झाल झाल